ये देखो।
तस्वीरों को देखकर आप शायद ही समझ पाए होंगे कि ये क्या है। देखने में तो महज एक ट्रेन दिखाई दे रही है और दूसरी साथ में ही दूसरी ट्रेन दिखाई दे रही है, लेकिन ये पूरी तस्वीरें हम आपको समझाएँगे। इससे पहले आप पूरा इसको समझने का प्रयास करिए और वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिए। ये तस्वीरें हैं धौर्रा रेलवे स्टेशन की, जो रेलवे स्टेशन झांसी ललितपुर के मध्य में आता है। और यहाँ पर ये जो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, ये रेलवे की एक बहुत बड़ी लापरवाही है। महज दो ट्रेनें इस रेलवे स्टेशन पर रुकती हैं, एक दादर अमृतसर एक्सप्रेस और दूसरी एक मेमो जो इस समय आपके सामने खड़ी हुई है। दिक्कत वाली बात यह है कि जो इस समय ट्रेन खड़ी हुई है वो मूल प्लेटफॉर्म से हटकर मील लाइन पे खड़ी हुई है। मालगाड़ी यहाँ पे खड़ी हुई है, तो बहुत मुश्किल की बात यह है लोगों के लिए कि इस रेलवे स्टेशन पर 90 परसेंट से ज़्यादा समय मील लाइन पर ट्रेनों को लगा दिया जाता है। आप तस्वीरों में साफ देख सकते हैं कि किस तरह से लोग मालगाड़ी के बीच में और रेलवे के बीच में से निकल रहे हैं। ये देखिए, ये प्लेटफॉर्म है मूल, लेकिन कभी भी यहाँ पर गाड़ियों को नहीं लिया जाता है, हमेशा मील लाइन पर लिया जाता है, जिससे यात्रियों को भारी मुसीबत का सामना करना। इन बहन जी को आप देख सकते हैं सामने तस्वीरों में, ये किस तरह से बहुत ही मशक्क़त और मुश्किल के साथ निकलने का प्रयास कर रही हैं, जबकि मील प्लेटफॉर्म होने के बाद भी यहाँ पे ये रेलवे की लापरवाही है। ना तो रेलवे इस पर जवाब दे पाता है, ना ही कुछ कह पाता है। प्लेटफॉर्म होने के बावजूद भी इन महिलाओं को, लोगों को किस तरह से आप देखिए मुश्किलों का सामना करते हुए निकलना पड़ रहा है, जो कि भारी घटनाओं को न्योता दे रहा है। विचार करिए कि इस तरह से कैसे हो सकता है। रेलवे द्वारा ये देखिए बुजुर्ग महिला कितने मुश्किल से निकल पा रही हैं और इनको कितनी परेशानी हो रही होगी, आप समझ सकते हैं। ये तस्वीरें हैं धौर्रा रेलवे स्टेशन की, जहां पर हर एक व्यक्ति अपनी जान जोखिम में डालकर निकलता है। ये हालात सिर्फ आज के नहीं हैं, ये हालात प्रतिदिन के हैं। आप देख सकते हैं कि कितनी मुश्किल होती होगी। ये आप धौर्रा जो रेलवे स्टेशन है, मुख्य द्वार है, उसको आप देख सकते हैं। यहाँ पर इन लोगों के द्वारा भी किसी तरह का कोई प्रयास नहीं किया जाता है। महज दो ट्रेनें यहाँ पे रुकती हैं, उन दो ट्रेनों के लिए भी प्लेटफॉर्म खाली नहीं होता है। बेहद ही चिंता का विषय है। कई बार यहाँ पे लोगों ने अपनी जान भी गंवाई है, लेकिन रेल प्रशासन को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप ही बताएं, क्या ऐसे हालातों में क्या किया जा सकता है।